हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
भाजपा का M कार्ड सपा की बढ़ा रहा मुश्किल, कांग्रेस की निकाली काट। कांग्रेस ने भले ही महिलाओं को टिकट देने से लेकर उनके पक्ष में नारे गढ़ने तक का काम यूपी विधानसभा चुनाव में किया है, लेकिन वास्तव में इस M कार्ड को भाजपा भुना रही है। समाजवादी पार्टी की चुनाव को अगड़ा बनाम पिछड़ा बनाने की कोशिश की भाजपा ने महिला कार्ड चलकर काट निकाली है। रविवार को भाजपा जिस अंदाज में नजर आई, उससे साफ है कि कानून व्यवस्था को योगी सरकार अपनी सबसे बड़ी उपलब्धि और सपा पर एक दाग के तौर पर पेश कर चुनाव में उतरना चाहती है। एक तरफ पहली बार भाजपा के लखनऊ कार्यकाल पहुंची अपर्णा यादव ने बहू बेटियों के भाजपा में ही सुरक्षित होने की बात कही, तो वहीं अदिति सिंह और प्रियंका मौर्य भी प्ले कार्ड लिए दिखाई दी। इन तीनों महिला नेत्रियों के साथ केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर भी मौजूद थे। महिला सुरक्षा से जुड़े नारे लिखे प्ले कार्ड लेकर वो हजरतगंज चौराहे पर खड़े दिखे। इसके बाद वो डोर-टू-डोर कैंपेन करते हुए भी नजर आए। उनके साथ अपर्णा यादव, रायबरेली की विधायक अदिति सिंह और कांग्रेस की पोस्टर गर्ल रही प्रियंका मौर्य भी मौजूद थी। महिला सुरक्षा का मुद्दा महिलाओं को ही आगे कर भाजपा उठा रही है और बार-बार सपा सरकार के दिनों की याद दिला रही है। भाजपा को उम्मीद है कि कानून व्यवस्था के मुद्दे पर उसे एक तरफा वोट पड़ सकता है। इस कार्ड के सफल होने से वो जातीय समुदाय के ऊपर उठकर वोट हासिल करने की स्थिति में होगी। कांग्रेस ने प्रियंका मौर्य को लड़की हूँ लड़ सकती हूँ कैंपेन की पोस्टर गर्ल बनाया था, लेकिन वो भाजपा में आ गई हैं। वहीं उसके गढ़ रायबरेली की विधायक अदिति सिंह भी भाजपा में हैं और फिर से उसी सीट से चुनाव लड़ रही हैं। यही नहीं, मुलायम सिंह यादव की बहू अपर्णा यादव के भी भाजपा में आने को पार्टी महिला सुरक्षा से जोड़कर प्रचारित कर रही हैं। भले ही सपा में गए स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी संघमित्रा मौर्य प्रचार में नहीं उतरी हैं, लेकिन पार्टी में उन्हें और अपर्णा को एक पोस्टर में दिखाते हुए लिखा कि भाजपा में ही बहू बेटियां सुरक्षित हैं। संदेश काफी था कि भाजपा महिलाएं नेताओं की मौजूदगी को किस तरह से पेश करना चाहती हैं। पहली बार रविवार को तीनों महिला नेता भाजपा दफ्तर पहुंची। इसके बाद उन्होंने लखनऊ के लाल बाग और हजरतगंज में डोर-टू-डोर कैंपेन किया। भाजपा ने टिकट बंटवारे में भी महिलाओं को महत्व देने की कोशिश की है। अब तक घोषित एक सौ पचानवे उम्मीदवारों में से छब्बीस महिलाओं को मौका दिया गया है। इसके अलावा महिला सुरक्षा के मौके पर लगातार भाजपा विपक्षी दलों पर हमला बोल रही है। यही नहीं, कैराना से अमित शाह के प्रचार शुरू करने से भी साफ है कि पार्टी के इरादे क्या हैं। दरअसल वो कानून व्यवस्था का जिक्र कर सपा को बैकफुट पर लाना चाहती है, जो अपने कार्यकाल के दौरान इस मुद्दे पर घिरी रही है। जागरूक टीवी की खास रिपोर्ट।